दान के अधया देटरिश्य वर यह स्वस्कान आध स्ट्राइग कर दो गोवल बाल तो ऐसा सोचने लगी हममें कोई वेशिष्ट है हमें कोई महनता है हममें कोई बड़ी योग किता है हम्में कोई बड़ी पातुरता है इन चीजों को थोड़ा भूलना यह एंकार की और लेकर जाती हैं यह पतन की और लेकर जाती हैं यह सब चीजें आपकी सेश्टता कुछ छपाती हैं आपकी भीतर की सारी महनताओं को ढख लेंगी इनको ऐसा मत बोलना मैं योग हूं मैं पात्र हूं मैं समर्थ हूं मैं अधिकारी हूं ऐ कुछ लोग ऐसा मानते हैं हम तो सर्वथा देखा रही हैं पात रहें योग गहें इबिलिटी की को कभी तो नहीं है हमारे पास डिगरियां होंगी एबिलिटी नहीं वो बड़ी चीज है डिगरियां हो सकती हैं आपके पास अट्टालिकाय हो सकती है पदार्थों के प्रचुरता हो सकती है वस्तों के बहुलता हो सकती है वाहनों के लंबी कतार हो सकती है बड़े समू के आप स्वामी और शाषक हो सकते हैं आपके संप्रदाएं में लाखों आपके अन्याई हो सकते हैं पर वो योग गिता तो जिसमें विनम्र रहें, सहज रहें, स्वाभाविक रहें, नैसरगिक रहें भगवान के कृपा के बिना प्राप्त नहीं होते हैं यह गुण साधनते नहीं होई तुमरी कृपा, पाव, कोई-कोई यह गुण, कौनसा गुण? अहम अन्यता से मुक्त होना अहम शुन्य होना यह गुण कहां से लाओगे? कि आप में एहंकार ही न रहे? पुरशार्थी उन्हीं को तो कहेंगे जो अपनी दुरबलताओं को जानकर उनसे मुक्त होना चाहते हैं किसे कहें पुरशार्थी? प्राक्रमी किसे कहें? विजेता किसे कहें? धन्ने किसे कहें? किसे महान कहें? महान तो वही है जो अपनी दुर्बलताओं को अपने दैनने को अपने विकारों को अपनी अंते करण में छपी कामना और वासनाओं को ख़देड़ने के लिए तत्पर है अई तो महान है